Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friend, अगर आपका कोई भी लेटर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो किस तरीके से आपको अपना आंसर लिखना है, जिससे कि अगर आपका लेटर एट मार्क्स का आता भी है और आपकी अच्छे से तैयारी नहीं भी है तो भी आपके फाइव सिक्स मार्क्स अच्छे से मिल जाएंगे। तो लेटर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपका स्टार्टिंग का और जो एंडिंग का सिस्टम है ये अच्छे तरीके से लिखा हुआ होना चाहिए। तो मान लो कि अगर कॉन्ग्रेचुलेशन किसी को करना है कि उसके अच्छे नंबर आए हैं, या फिर आपको किसी को इनवाइट करना है, सिस्टर की मैरिज, ब्रदर की मैरिज, समर वेकेशन, किसी भी टाइप से आपको इन, आ, किसी को इनवाइट करना है, या फिर अगर आपको फादर से पैसे मंगवाने हैं तो किस तरीके से आपको स्टार्टिंग करनी है, क्या लाइंस लिखनी है, तो वो मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर। सबसे पहले आपको यहाँ पर लिख देना है एड्रेस, जैसे कि आपको कॉलोनी का नाम बता देना है, कोई भी जैसे मोहल्ला वगैरह होता है तो उसका नाम यहाँ पर आप बता देना। उसके बाद आपको बाद में डिस्ट्रिक्ट का नेम लिखना है, इसके बाद आपको डेट लिखनी है, उसके बाद my dear जिसको भी आप लिख रहे हो, जैसे फ्रेंड है तो फ्रेंड लिख देना, फादर है तो फादर लिख देना, कोई भी सिस्टर ब्रदर जिसको भी आप लिख रहे हो। उसके बाद स्टार्टिंग की लाइन ये होगी कि I am well here, कि मैं यहाँ ठीक हूँ, hope you will be same, कि आप भी वहाँ पर ठीक होगे। उसके बाद जैसे आप लिख सकते हो yesterday I receive your letter, अगर आपने किसी को आंसर देना है, ठीक है, तो तो आप क्या लिखोगे कि कल मैंने तुम्हारा पत्र मिला जिसमें मुझे पता चला कि तुम्हारी सिस्टर की शादी है, तुम मुझे इनवाइट कर रहे हो, या फिर तुम्हारे समर वेकेशन स्टार्ट हो चुके हैं एंड तुम मुझे इनवाइट कर रहे हो, या फिर जब इन आपको कोई आंसर लिखना है तब तो आप लिखोगे yesterday I receive your letter. Otherwise direct आपको अपनी बातें लिखनी है अगर आप किसी को कोई टॉपिक पर बात कर रहे हो, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है कि लेटर सबसे पहले लिख कौन रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। जैसे कि आपको किसी को कॉन्ग्रेचुलेशन करना है तो तुम आप लोग क्या लिखोगे, yesterday I receive your letter, जिसमें मुझे ये पता चला कि तुम्हारे अच्छे नंबर आ चुके हैं, मैं बहुत खुश हुआ, सो मैं तुम्हें इस चीज़ के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन करना चाहता हूँ, तुम आगे भी हार्ड वर्क करना और अपने जो फादर मदर अपने जो पेरेंट्स हैं उनका नाम अच्छे से रोशन करना। इसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हो best regard with best regards to. अब यहाँ पर क्या है कि जिसको आपने लेटर लिखा है उसके अलावा उसके जो भी घर पे रहते हैं, अगर आप फादर को लिख रहे हो तो फैमिली में जैसे मदर हैं, ब्रदर सिस्टर हैं तो आप वो लिख सकते हो। अगर आपने किसी फ्रेंड को लिखा है तो आप अंकल आंटी लिख सकते हो। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे लिखना है। फिर आप लिखोगे यू आर लविंग। अब आपने लेटर लिखा है तो आपका उससे क्या रिलेशन है, ब्रदर का रिलेशन है या सिस्टर का रिलेशन है, या फिर आप फ्रेंड एज ए फ्रेंड बात कर रहे हो, ठीक है, आप डॉटर के रूप में, सन के रूप में, जो भी है तो आपको वो यहाँ पर लिख देना है। तो इस तरीके से अगर आप अपना लिख देते हो आंसर तो आपके कम से कम चार पाँच नंबर यहाँ पर बन जाएंगे। और इसके बाद जो आपको क्वेश्चन में लाइंस दी होती हैं वो लाइंस आपको यहाँ पर बाद में लिख देनी है, जैसे कि will be the same के बाद जो भी बातें हैं वो आप यहाँ पर लिख देना, एक दो लाइन जो क्वेश्चन पेपर में आती हैं वो वाली, जिससे कि आपके पाँच छः नंबर ऐसे ही बन जाएंगे।
अब हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन। एप्लीकेशन में क्या करना है, अब क्या होता है कि कहीं पर टू लगाया जाता है, कहीं पर नहीं भी लगाया जाता, तो ये आपके ऊपर है, ठीक है, ऑप्शनल है। सीधा लिख सकते हो प्रिंसिपल सर, फिर आपको स्कूल का नाम लिखना है, फिर आपको प्लेस जैसे जयपुर वगैरह। उसके बाद sir most respectfully I beg to say that I am student of class ninth in your school. इतना आपको लिख देना है कि मैं आपके स्कूल में कक्षा नौवीं का छात्र हूँ। उसके बाद अगर आप फ्रेंडली मैच के लिए चाहते हो तो आप बता सकते हो कि हमारी जो क्लास है वो फ्रेंडली मैच खेलना चाहती है क्लास टेंथ के साथ, तो हमें आपकी परमिशन की ज़रूरत है। तो इस तरीके से आप फ़ीस माफ़ के लिए लिखनी है तो आप लिख देना कि मेरे जो फादर हैं वो किसान हैं, फार्मर हैं और वो पुअर फार्मर हैं, हम छः सात भाई बहन हैं। इस तरीके से आप कुछ भी लिख सकते हो। एंड then आपको लास्ट में लिखना है thanking you yours obediently name class and date. तो इस तरीके से आपका ये जो फॉर्मेट है अगर आप ये रखते हो तो आपके जो मार्क्स हैं एट नंबर का है तो फोर नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके बाद डिस्कस कर लेते हैं मोडाल्स, कुछ इसको मॉडल भी कहते हैं, तो जो भी आप कहते हो वो आपके ऊपर है। सो देख लेते हैं। मेन क्या है कि मैंने कीवर्ड्स बता रही हूँ जिससे कि क्वेश्चन जो ऊपर ऊपर से बनते हैं उसमें आपके जो आंसर है वो सही हो जाए। अगर क्वेश्चन में वहाँ पर आप जब इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करते हो आपको लगता है कि यहाँ पर संभावना की बात हो रही है कि कोई काम या तो ये कर सकता है या फिर ये काम नहीं कर सकता, या फिर कोई परमिशन की बात हो रही हो और ये परमिशन कैसी है कि बराबर के, जैसे फ्रेंड सर्कल में कोई परमिशन लेनी है तो हम कैन का यूज़ करेंगे। जैसे कि can I take your pen, क्या मैं तुम्हारा पेन ले सकता हूँ। अगर हम अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं तो हम कैन का यूज़ करेंगे। और अगर हम किसी की एबिलिटी के बारे में जानना चाहते हैं कि वो ये काम कर सकता है या फिर नहीं कर सकता है, उसकी योग्यता के बारे में जान रहे हैं, तो भी हम कैन का यूज़ करेंगे। और यहाँ पर सबसे पहले अगर जैसे कहीं पर भी योग्यता से रिलेटेड कोई भी लाइन आती है, कोई भी सेंटेंस आता है, तब आपको वहाँ पर कैन का यूज़ करना है। जैसे कि कैन यू स्पीक इंग्लिश, क्या आप इंग्लिश बोल सकते हो, क्या आप ये मेज उठा सकते हो, क्या आप तेज दौड़ सकते हो, क्या आप स्विम कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या है कि हम उसकी योग्यता के बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है, कि क्या वो ये काम कर सकता है, तो हम वहाँ पर कैन का यूज़ करेंगे। जो कुड है वो कैन का पास्ट होता है, तो यहाँ पर एक होता है पास्ट एबिलिटी। तो आपको इस टाइप का सेंटेंस देखने को मिल सकता है, जैसे कि I dash run fast when I was young. तो जब भी आपको ये मिलेगा ना when I was young, when I was young, जैसे कि I dash swim, I dash run, I dash speak English when, इस तरीके से जब भी व्हेन और वाज पास्ट सेंटेंस आपको दे रहा है और एबिलिटी के बारे में बात हो रही है, तब आपको वहाँ पर कुड का यूज़ करना है। इसके बाद है मे और माइट। मे प्रेजेंट में यूज़ होता है और जो माइट है वो पास्ट में यूज़ होता है। किस तरीके से अब ये देखते हैं। सबसे पहले मे का यूज़ होता है परमिशन के लिए जब आप बड़ों से लेते हो, जैसे कि जब आप क्लास में एंटर करते हो तब आप क्या कहते हो, may I come in sir, ठीक है, तो तब आप किसका यूज़ करोगे, मे का। जब आप किसी को ब्लेसिंग्स देते हो, आशीर्वाद देते हो, तब हम किसका यूज़ करेंगे, मे का। जैसे कि मे गॉड ब्लेस यू, इस तरीके से, ठीक है। मे यू लिव लॉन्ग, आप लंबी आयु जियो, इस तरीके से। और एक मे का यूज़ होता है कि हम कोई काम कर रहे हैं तो वो हम काम क्यों कर रहे हैं, कोई तो रीज़न होगा, तो उसके लिए भी हम मे का यूज़ करते हैं। जैसे कि वी वर्क हार्ड, यानी कि हम कठिन मेहनत करते हैं, so that we may pass the exam, ताकि हम अच्छे से एग्ज़ाम को पास कर लें। तो यहाँ पर हम काम हार्ड क्यों कर रहे हैं, ताकि हम एग्ज़ाम को पास कर लें। हम पढ़ क्यों रहे हैं, ताकि हम एग्ज़ाम पास कर लें। तब यहाँ पर क्या है, मे का यूज़ होगा। अब माइट का यूज़ कैसे होगा, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है गॉड ब्लेस यू, तो ब्लेस की अगर सेकंड फॉर्म दे दी, पास्ट दे दिया तो माइट। इसी तरीके से वी वर्क हार्ड, कि अभी हम वर्क हार्ड कर रहे हैं जिससे कि हम पास हो जाएं, तो वी वर्कड हार्ड यानी कि हम उस टाइम हार्ड वर्क करते थे सो दैट वी माइट, कि तब हम पास हो जाते हैं ना, तो वो चीज़ हो जाती है। बस इतना ध्यान दे लेना। मस्ट का यूज़ होता है एक ऐसी बातों के लिए जो आपको माननी ही माननी है। अगर आप वो बात को नहीं मानोगे तो उससे क्या होगा कि आपके ऊपर कोई भी पनिशमेंट आपको मिल सकती है, कोई टैक्स, कोई फाइन, ये सब चीज़ें लग सकती हैं। तो ये आपकी इच्छा पर नहीं है कि आपको ये बात माननी है या फिर नहीं, वो आपके लिए कंपलसरी है कि ये बात माननी ही है। जैसे कि we must obey the traffic rules, हमें स्कूल टाइम पर आना चाहिए, हमें यूनिफॉर्म में स्कूल आना चाहिए, हमें होमवर्क कंप्लीट करना चाहिए, क्योंकि अगर हम ये काम नहीं करते हैं तो हमें पनिशमेंट मिलेगी, फ़ाइन लग सकता है, वो चीज़ें हैं। शुड का क्या होता है कि हमें एडवाइस दी जाती है, ये काम हमें कर, मर्जी है, हमारे ऊपर है, हम करना चाहे तो करें, ना करना चाहे तो ना करें। तो मस्ट और शुड एक दूसरे का ऑपोजिट है। मस्ट में करना ही पड़ेगा और शुड में आपकी इच्छा है। जैसे कि you should respect your elders, आपको अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए, आपको अपने पेरेंट्स का सम्मान करना चाहिए, आपको हरी सब्जियां खानी चाहिए। तो ये सारे जो सेंटेंस होते हैं इसमें शुड का यूज़ होता है। इसके बाद है वुड का यूज़। अगर कहीं पर भी आ जाए dash you like tea और कॉफ़ी, यानी कि dash you like, dash you mind, तो आपको लिखना है would you like, would you mind. और इसी तरीके से जब आप किसी से रिक्वेस्ट करते हो, प्लीज़ का सेंस आता है, तभी भी आपको वुड का यूज़ करना है। और अगर वुड नहीं दे रखा तब आप कुड का यूज़ कर सकते हो। जैसे कि would you pass me salt please, तो आपने यहाँ पर क्या की, रिक्वेस्ट की, तो आप यहाँ पर किसका यूज़ करोगे, वुड का। इसके बाद है ऑट टू। ऑट टू है जो वो शुड की तरह ही यूज़ होता है, जहाँ पर हमारी मॉरल ड्यूटी होती है कि हमें ये काम करना चाहिए। जैसे कि you ought to love your country, कि हमें हमारी कंट्री से प्यार करना चाहिए, ठीक है, ये सारी बातें जहाँ पर हमारा नैतिक दायित्व बनता है तो वो। नीड, नीड में क्या होता है कि ज़रूरत, जहाँ पर जैसे ये कह दिया जाए कि आपको संडे को काम करने की ज़रूरत नहीं है, तो you need not work on Sunday, इस तरीके से। डेयर का किस तरीके से कि तुम्हारी हिम्मत, साहस वर्ड के लिए कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने मेरा फ़ोन मेरे से बिना पूछे उठाया, मेरे रूम में मेरे बिना परमिशन के आगे, तो वो चीज़ है।
आई और वी के साथ विल का यूज़ कब होता है? जब आप किसी को धमकी दे रहे हो, जब आप किसी से प्रॉमिस कर रहे हो, या फिर जब आप किसी बात को लेकर दृढ़ निश्चय हो कि मैं ये काम करूँगा ही करूँगा। जैसे कि I will kill you, तब आपको आई और वी के साथ क्या करना है? विल. इसके अलावा जब आपने कोई दृढ़ निश्चय कर लिया, कोई पक्का इरादा कर लिया, जैसे कि I will work hard to get good marks, कि मैं हार्ड वर्क करूँगा ताकि मेरे अच्छे नंबर आ जाएँ, तो आई और वी के साथ विल. और अगर आप किसी से प्रॉमिस करते हो कि मैं तुम्हारी पार्टी में आऊँगा, तो I will come in your party, तो यहाँ पर जब भी प्रॉमिस करोगे तभी भी आई और वी के साथ विल का यूज़ होता है। और अगर इनके अलावा कोई भी सेंटेंस आता है तब आपको यहाँ पर जो शेल है उसका यूज़ करना होता है। जैसे यू आ जाए तो आपको शेल का यूज़ करना है, ही आ जाए तो आपको शेल का यूज़ करना है। ठीक है, आई और वी के साथ विल का यूज़ होगा इन सेंटेंस में, और अगर आपको you they रखा है तो आप यहाँ पर शेल का यूज़ कर दोगे। सो होपफुली आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। Thank you friends for watching my video. Thank you.